कार दोस्तो आपका हर्दिक सुआगत है दोस्तो हमाच बात करने वाले आज के मीन रासी फल के बारे में कि आज का दिन मीन रासी वालों के लिए कैसा रहेगा दोस्तो वीडियो आगर पढ़ाने से पहले मेरी आप लोगों से रिक्वेस्ट है अगर आप इस चैनल पर नहीं है तो चैनल को सब्क्राइब करें और साथ में नोटिफिकेशन की बेल को भी दबाएं जिससे आप तक समय समय पर महत्पुन रासी फल पहुंच सके चले दोस्तों बात कर लेते हैं कैसा रहेगा आप की रासी वालों का आज का दिन दोस्तों आज आपका दिन उपलब्दियों भरा रहेगा कारिया चेत्रों और व्यापार में वातावन आपके अनुकूल रहेगा जिया दोस्तों साधियों का सहयोग प्राप्त होगा अधिकारियों का सानेंद्य प्राप्त होगा साथी नई योजना उपर कारिया अरंब कर सक सकते हैं व्यापार में लाब के आउसर सामने आएंगे परिवारों में खुशियों का वातान रहेगा जिया दोस्तू दामपत्य जीवन में मदूरता रहेगी और संतान पक्ष से सुब समाचार की प्राप्ति हो सकती है धन को संचे करने में आप सफल हो सकते हैं साथी साथ पे आज किसी भी कार्य को करनी में जल्दबाजी ना करें वरना बना बनाया काम आपका विगड़ सकता है पती पतनी में नोग जोग हो सकती है परिवार में खुशियों का वातान रहेगा और लाब के नए अफसर आपके सामने आएंगे दोस्तों बात पर लेते हैं आपकी कि संभावना बन रही है पताथ हेंगे साती विवसाह में लाब कर योग रहेंगे begitu और अप अपने आप को संभाल लेंगे जिहां दोस्तों बूंगे के दिखतरों से दश किरियों क कारी हो में प्रिगतिश आएगी पतना के अप करियों को सτί मो कामलों में कोई अच्छी खबर आपको मिल सकती है काम की अधिक्ता के कारण कामकाज में व्यस्त रहेंगे दोस्तों बात कर लेते हैं आपके घर परिवार के बारे में पारिवाली क्रिश्टों में सुधार आएगा जिससे भाई बेनों से संबंद मजबूत हो जाएंगे और स साथी साथ घर परिवार से कोई अच्छी खबर आपको प्राप्त हो सकती है जीवन साथी के सहीयोग से आज घर परिवार की जिम्मेदारियों को पूरा करने में सक्षम रहेंगे दामपते जीवन में प्यार और वातसले बढ़ेगा साथी दामपते जीवन में मधूस्ता आ करेंगे और आज आपको प्यार के खूबसूरत पलो का एसास होगा साती जीवन साती का प्यार और सपोर्ट भी मिलेगा लव लाइफ के मामलों में आज का दिन काफी बहतर रहने वाला है दूस्तों अब बात कर लेते हैं आपके स्वास्त के बारे में स्वास्य संबंदित आपको प्रिसान कर सकती है जैसे जोडों में दर्द, एलर्जी, अपने आपको स्वस्त रखने के नियमत योग करें, व्यायाम करें, प्रणायम करें और अधिक स्वस्त रहें